हैदराबाद गैंगरेप के आरोपियों का हुआ एनकाउंटर, ट्विटर पर जमकर आ रहे रिएक्शन, बॉलीवुड एक्टर अनुपम खेर ने किया ट्वीट। घटनास्थल पर क्राइम सीन की जाँच के लिए ले जाया गया था चार आरोपियों को, भागने की कोशिश की, हुआ एनकाउंटर। हैदराबाद एनकाउंटर पर बोली झारखंड की महिलाएँ, जो हुआ अच्छा हुआ, छात्राओं का कहना हैदराबाद पुलिस की इस कार्रवाई से रेप जैसी घटनाओं पर लगेगी रोक। मायावती ने एनकाउंटर के बहाने योगी सरकार को घेरा, कहा हैदराबाद पुलिस से सीख ले यूपी और दिल्ली पुलिस। तो वही पाँच हज़ार करोड़ की संपत्ति पर निर्णय आज, यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ ने बुलाई अफसरों की बैठक। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Nation LIVE में। मैं हूँ आपके साथ बबली शर्मा। मुजफ्फरनगर में सनातन धर्म डिग्री कॉलेज की 22 एकड़ जमीन पर निजी शिक्षण संस्थानों का निर्माण करने और विद्यालय की जमीन पर एसडी मार्केट का निर्माण किए जाने के मामले में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बड़ी कार्रवाई कर सकते हैं। उन्होंने इस मामले में निर्णय के लिए लखनऊ के लोक भवन के चतुर्थ तल के कक्ष नंबर पांच में शुक्रवार यानी आज दिन में बैठक बुलाई है। बैठक में सभी संबंधित विभाग के अधिकारी बुलाए गए हैं। शहर के दक्षिणी सिविल लाइन निवासी श्रीकांत त्यागी ने 12 साल पहले शहर के श्रीकांत त्यागी ने मुख्यमंत्री के यहाँ शिकायत की थी। उन्होंने आरोप लगाया था कि सनातन धर्म डिग्री कॉलेज की शासन से अनुदानित जमीन पर एसोसिएशन के लोगों ने निजी शिक्षण संस्थाएँ खड़ी कर ली हैं। उस समय एमडीए के वीसी, एडीएम प्रशासन और मंडलायुक्त ने इस मामले की जाँच की थी। तमाम जाँच होने के बाद यह मामला कार्रवाई के लिए प्रमुख सचिव उच्च शिक्षा के यहाँ लटका हुआ था। कुछ दिन पहले इस मामले को लेकर श्रीकांत त्यागी मुख्यमंत्री से मिले थे और उन्हें प्रकरण से अवगत कराया गया था। तेलंगाना के हैदराबाद में पशु चिकित्सक के साथ सामूहिक दुष्कर्म और हत्या के चारों आरोपियों को पुलिस ने शुक्रवार सुबह मुठभेड़ में ढेर कर दिया है। हैदराबाद के पुलिस आयुक्त ने चारों आरोपियों की मौत की पुष्टि की है। उन्होंने बताया कि आरोपियों ने उस समय भागने की कोशिश की जब उन्हें मौका वारदात पर पूरी घटना का क्राइम सीन रिक्रिएट करने के लिए लिए गए थे। पशु चिकित्सक के साथ हैवानियत करने वाले चारों आरोपियों को पुलिस ने ठीक उसी जगह पर मार गिराया है जहाँ उन्होंने पीड़िता के साथ दरिंदगी को अंजाम दिया था। पुलिस सूत्रों के अनुसार क्राइम सीन रिक्रिएट करने के दौरान आरोपियों ने वहाँ से भागने की कोशिश की, जिसके बाद पुलिस ने उनका पीछा करते हुए रोकने के लिए गोली चलाई, जिसमें उनकी मौत हो गई। पुलिस ने फिलहाल सभी के शवों को मौके से हटा दिया है ताकि किसी भी तरह का हंगामा होने से बचा जा सके।
हैदराबाद में वेटनरी डॉक्टर से गैंगरेप और मर्डर मामले के चारों आरोपियों को मुठभेड़ में ढेर करने को झारखंड की महिलाओं ने सही ठहराया है। धनबाद के एसएसएलएनटी महिला कॉलेज की छात्राओं ने इस पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि बहुत अच्छा हुआ कि छवि को मुठभेड़ में मार गिराया गया, लेकिन सरकार पहले कदम उठाती तो वेटनरी डॉक्टर के साथ ऐसा नहीं होता। पुलिस की इस कार्रवाई के बाद इस तरह के लोगों में खौफ पैदा होगा। धनबाद की छात्राओं का कहना है कि हैदराबाद पुलिस की इस कार्रवाई से रेप जैसी घटना पर रोक लगेगी, लड़कियाँ सुरक्षित महसूस करेंगी। हालाँकि उन्होंने कहा है कि आरोपियों को ये आसान मौत मिली है, जैसा उन्होंने किया उनके साथ वैसा ही बर्ताव होना चाहिए था। वहीं देवघर की महिलाओं ने इस पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि जो हुआ अच्छा हुआ, इसमें मानव अधिकार के उल्लंघन की बात करना गलत है। पहले निर्भया, फिर महिला वेटनरी डॉक्टर और हाल ही में उन्नाव की घटना, कब तक इस तरह की वारदातें होती रहेंगी? अच्छा हुआ इसी तरह की कार्रवाई होनी चाहिए जिससे अपराधियों में डर पैदा होगा और इस तरह का अपराध करता है उसे इसी तरह की सजा मिलनी चाहिए। तेलंगाना में रेपकांड के चारों आरोपियों का शुक्रवार सुबह तीन बजे एनकाउंटर कर दिया गया है। इस खबर के आने के बाद से ही सोशल मीडिया पर रिएक्शन की बाढ़ आ गई है और बॉलीवुड से लेकर अन्य क्षेत्रों की मशहूर हस्तियाँ इसे लेकर अपनी राय दे रही हैं। बॉलीवुड एक्टर अनुपम खेर ने भी हैदराबाद गैंगरेप कांड के आरोपियों के एनकाउंटर को लेकर ट्वीट किया है और अनुपम खेर ने इसे लेकर अपना रिएक्शन दिया है। ट्विटर पर एनकाउंटर हैशटैग जमकर ट्रेंड कर रहा है। बॉलीवुड एक्टर अनुपम खेर ने गैंगरेप के आरोपियों के एनकाउंटर को ट्वीट करते हुए लिखा है कि तेलंगाना पुलिस को एनकाउंटर में गैंगरेप के आरोपियों को ढेर करने की बधाई और जय हो। चलो अब जितने भी लोगों ने ऐसा घिनौना अपराध करने वालों के खिलाफ आवाज उठाई थी और उनके लिए खतरनाक से खतरनाक सजा चाहिए थी, मेरे साथ जोर से बोलो जय हो। तो वही खबर उत्तर प्रदेश के जनपद बाराबंकी से है, जहां राम स्नेही घाट तहसील क्षेत्र के अंतर्गत पूर्व माध्यमिक विद्यालय डिगसरी में लगभग तीन दर्जन से अधिक बच्चे फूड पॉइजनिंग का शिकार हो गए हैं। जबकि इस तरह की उत्तर प्रदेश में इससे पहले की भी कई घटनाएं हो चुकी हैं। जब मामला सामने आया तो अधिकारियों के हाथ पैर फूल गए। आनन फानन में बच्चों को संदिग्ध परिस्थितियों में एम्बुलेंस से सीएचसी राम स्नेही घाट पहुंचाया गया। तो वही इलाज के बाद बच्चों का स्वास्थ्य सामान्य हुआ। वहीं गांव वालों की माने तो खाने में छिपकली गिर गई थी, जिसके कारण तीन दर्जन से अधिक बच्चों को फूड पॉइजनिंग का शिकार होना पड़ा। तो वहीं बाराबंकी जिले के सीएमओ साहब का कुछ अलग ही कहना है। सीएमओ ने बताया कि कुछ बच्चों ने बाहर का जंगली फल खा लिया था, जिसकी वजह से उनको उल्टी होने लगी थी।
एक सौ आठ और एक सौ दो नंबर एंबुलेंस से डिक्सरी पूर्व माध्यमिक विद्यालय डिक्सरी के बच्चे आए हैं जो फूड पॉइजनिंग की केस है और उल्टी ज़्यादा कर रहे थे बच्चे तो वह इंजेक्शन लग गया है और दवा ववा दे दी गई है। ठीक है बच्चे, अभी और टोटल छत्तीस सैंतीस बच्चे आए हुए हैं। अभी जो बच्चे आते रहेंगे उनका भी ट्रीटमेंट होता रहेगा। बाकी बच्चे अभी तो नॉर्मल हैं, ठीक हैं और पूरा इलाज चल रहा है। पूरा हमारा हॉस्पिटल का स्टाफ लगा हुआ है, पूरा इंजेक्शन लग रहा है।
पता चला हम जब घर पहुँचे तो वहाँ संदेश गया, हम घर पे रहे। और जो घर से कुछ फ़ोन यहाँ से गया होगा तभी तो पता चला। जब घर को फ़ोन गया तो हम लोग वहाँ से दौड़े। हमको यही जानकारी मिली कि वहाँ लोग यही बताए कि छिपकली खाने में कुछ गिर गया है और बच्चे बेहोश हो गए हैं। बच्चा हमारा यहाँ पढ़ता नहीं, एक काजल नाम की लड़की पढ़ती है, हमारी बड़ी बेटी है। अच्छा। आदर्श प्रताप छोटा बेटा है, वो यहाँ आता नहीं, मगर वो लड़की अकेले आ रही थी, हमने कहा साथ चले जाओ, इसलिए हमने उसे भेजा। साथ में वो भी बेहोश हो गया, चला गया। अब हम क्या करेंगे?
बढ़ते आगे, फिरोजाबाद में थाने से चंद सौ कदमों की दूरी पर ज्वेलर्स की दुकान से लाखों की चोरी हो गई। बताया जा रहा है कि लगभग तीन किलो चांदी 25 ग्राम सोने के साथ लाखों की नकदी लेकर चोर फरार हो गए। थाना नारकी चौराहे पर पायल ज्वेलर्स का मामला है तो वहीं मौके पर पहुँची पुलिस जाँच में जुट गई है। दुकान मालिक ने अज्ञात चोरों के खिलाफ मामला दर्ज कराया है। खास बात यह रही कि थाने से चंद कदमों पर चोरों ने घटना को अंजाम दिया है। मानो चोरों को पुलिस का कोई खौफ ही नहीं रह गया। तो वहीं बाराबंकी दौरे पर आए राज्य मंत्री खाद्य और रसद साथ ही नागरिक आपूर्ति रणवेंद्र प्रताप सिंह का यूपी की कानून व्यवस्था पर बड़ा बयान सामने आया है। दरअसल राज्य मंत्री रणवेंद्र प्रताप सिंह ने कहा कि समाज में 100 परसेंट क्राइम नहीं होगा। मैं समझता हूं कि यह श्योरिटी तो भगवान राम भी नहीं दे सकते, लेकिन यह श्योरिटी जरूर है कि अगर क्राइम हुआ है तो उसे सजा मिलेगी और वह जेल जाएगा। दरअसल मंत्री रणवेंद्र प्रताप सिंह जिले के खाद्य और रसद विभाग के विभागीय समीक्षा की बैठक करने आए थे।
ये कहना कि सरकार विफल हो रही है, ये बात ठीक नहीं है।
नहीं
अगर सरकार कहीं पे किसी मुलजिम को, विपक्ष को तो जो कहना है वो कहे, विपक्ष की टाइम में तो मुलजिम को समर्थन देने वाली सरकार होती थी।
विपक्ष आरोप लगा रहा है।
हमारी योगी जी की सरकार और मोदी जी की सरकार कभी किसी मुलजिम को शरण नहीं देती है और ना उसका कभी वो समर्थन करती है। और मैं समझता हूँ क्राइम तो हर समय हुआ है, लेकिन क्राइम को सही समय में सही ढंग से लीक आउट करके और मुलजिमों को जेल भिजवाने का काम अगर कोई करती है तो योगी सरकार करती है।
चलिए बढ़ते आगे। बात असम की। आज फिर से लखीमपुर जिला छात्र संघ ने नागरिकता संशोधनी विधेयक के खिलाफ प्रतिवाद किया है। कैब को जला दिया। पिछला आंचलिक छात्र संघ ने भोगपुर चार अली में कैब का फ़ोटो जलाकर नरेंद्र मोदी हाय हाय, सर्बानंद सोनोवाल हाय हाय की नारेबाजी की। किसी भी कीमत पर होने नहीं देने का फैसला किया है।
অসমীয়া খিলঞ্জীয়া ৰাইজৰ স্বাৰ্থক অৱমাননা কৰি অসম চুক্তিক অপমান কৰি যি অসম চৰকাৰে এই কেব হেৰি গৃহীত কৰিব বিচাৰিছে আমি সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থাই তীব্ৰ গৰিহণা দিছোঁ আৰু ভৱিষ্যত দিনত সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়াক আমি সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ যে অসমীয়া ৰাইজক স্বাৰ্থৰ ক্ষতি কৰি আৰু জাতি মাটি ভেটি ৰক্ষা কৰাৰ যি প্ৰতিশ্ৰুতি লৈ পেলাই অসম চৰকাৰৰ গাদীত বহিছিলে তেখেতক সকীয়াই দিছোঁ। ভৱিষ্যত দিনত এনে কাৰ্য কৰিবলৈ বিৰত।
नागरिकता संशोधनी विधेयक को रद्द करने की मांग में रोहा में कृषक मुक्ति संग्राम समिति ने गुरुवार को एक विशाल मसाल जुलूस निकाला। प्राय 200 पुरुष महिलाओं ने रोहा नगर की बीचों बीच से निकाले गए मशाल जुलूस में समस्त रोहा क्षेत्र सरकार विरोधी नारेबाजी से गूंजामान हो गया। प्रतिवादकारियों ने हाथों हाथ में मशाल लिए विभिन्न विरोधवारी विरोध नारेबाजी कर जाती ध्वंसी कैब को हम कभी नहीं मान सकते, इसे रद्द करो, नहीं परिस्थिति और भयंकर होने की हुंकार दी। तो चलिए फ़िलहाल मेरे साथ इस बुलेटिन में इतना ही। फ़िलहाल देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Nation LIVE. नमस्कार।